हिमाचल में मौसम पिछले कुछ समय से शुष्क बना हुआ है। शिम्ला में 15 साल बाद जनौरी महीने में बरबारी नहीं हुई है। मौसम वी भाग के अनुसार हिमाचल में अभी पहली फरवरी तक मौसम साफ रहने की संभावना है। हिमाचा प्रदेश की राज़ानी शिम्ला में 15 साल बाद जनौरी महीने में बरबारी नहीं हुई है। हर सार जनौरी महीने में बरबारी होती थी लेकिन इस बार अब तक पूरे महीने हैं। वहां पे जो स्नौफल अच्छी थी अदरवाइस बाकी जो इलाके थे वहां पे बहुत ही लाइट बारिश जो रिकॉर्ड के गए थी। तो अभी अगर हम टोटल ओवरॉल बारिश देखें तो जनौरी के महीने में अभी तक 48% जो बारिश जो है वो प्रेस्प्रेशन कम चल रहेगा एक फर्बी तक अभी तक कोई भी अमीर नहीं है बारिश की जो स्नौफल की एक तरीको डॉली डी अप्रोच कर सकती है जो हमालन रिजन में जिसका फेक्ट है माच्छा प्रदेश में दू और तीन तरीकों माच्छा प्रदेश के कुछ एक लाकों में बारिश जो प्रदेश की रहेगी अधर्वाइस एक तरीक तक मौसम जो है वो ड्राय रहेगा और सालों के बिक्षाबाद करें कि कितनी कम बारिश होई है अभी नॉर्मल से जो बारिश है वो कम है अगर लास यह से कंपेर करें तो लास यह जो जम्री का मीना था इसमें नॉर्मल बारि सिब्रेशना वो 27 मिलिमीटर होई है लेकिन स्नुफाल जो है वो 2007 के बाद जो द्वारा यह मंद चाया है जब जो स्नुफाल नहीं होई है 2006 में और 2007 में भी शिमला टॉन में स्नुफाल नहीं होई थी उसके बाद जो कुछ एक जियर थे उसमें बिलकुल कम स्नुफाल अगर मैं बिलकुल नहीं थी तो यह हम यह कह सकते हैं कि 14 साल के बाद जो है शिमला टॉन में जो बिलकुल स्नुफाल नहीं हुई है जन्मी के में ताफमान के हम बात करके इतने डाउनर हैं ताफमान जो पिछले एक दो दिन से कम चल ले हैं जो डॉब्री डी थी 24 को प्रो कलपा है जहां पर ताफमान नॉर्मल है बाकी जो अपने लो हिल्स वाले लाके हैं जा मीडिल वाले लाके हैं वहां पर ताफमान दो से तीन डिग्री कम चल ले हैं आने वाले दिनों में 48 आर्स के बाद जो ताफमान वह राइस करेंगे रात के ताफमान भी राइस करेंग झाल